दोस्तों, आज मैं एक क्विक अपडेट लेके आया हूं आप लोगों के लिए, मेरे सारे व्यूअर्स के लिए, जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। अगर आपका भी सपना है कि आपको विदेश में जाके जॉब करना है, विदेश जाके यानी कि विदेश जाना है, तो आपको आज का इस वीडियो को जरूर देखना चाहिए, क्योंकि आपने थंबनेल देखा ही होगा जहां पर मैंने लिखा है सावधान। अगर आप भारतीय हैं और आप अगर विदेश जाना चाहते हैं तो इस वीडियो को आखिर तक जरूर। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अशोक कुमार साहू, करियर कोच, और आप देख रहे हैं आपका अपना पसंदीदा channel Lavanya global career planner YouTube पर। अगर आप पहले बार चैनल पे आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन को ऑन करके नोटिफिकेशन बटन को ऑन रखें, क्योंकि इसी तरह का इंफॉर्मेटिव वीडियो आपको हर दिन मिलता है, क्योंकि आपका ये करियर का सवाल है। दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों, जैसे कि मैंने कहा कि आज का ये वीडियो जो है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है हम सभी भारतीयों के लिए, क्योंकि अगर आपके पासपोर्ट में जो बताने वाला हूं आगे मैं, उस टाइप का कोई प्रॉब्लम हुआ तो आप विदेश नहीं जा सकते। और ये रिसेंटली ही नोटिफिकेशन आया हुआ है। क्या है तमाम जानकारी, वीडियो में आखिर तक बने रहें, आगे मैं आपको बताने वाला हूं। सबसे पहले आप अपना पासपोर्ट निकाल लीजिए, जैसे मैंने निकाल के रखा है आप लोगों के लिए दिखाने के लिए, ठीक है। हालांकि यूट्यूब का बहुत इंटरनल रूल्स एंड रेगुलेशन वजह से मैं इसको ओपन करके नहीं दिखा पाऊंगा, लेकिन आप अपना जो पासपोर्ट है दोस्तों उसको ओपन कर लें। ओपन करने के बाद मैं आपको बताता हूं कि आगे क्या है। देखिए, यहां पर सबसे पहले जो पासपोर्ट के ऊपर आता है वो होता है उपनाम, और उसके नीचे आता है दिया गया नाम। जैसे मेरा दिया गया नाम है अशोक कुमार और उपनाम है साहू, ठीक है। और इसमें अगर जो दो कॉलम है दोस्तों, इसमें अगर एक कॉलम में अगर आपका नाम है और दूसरा कॉलम अगर खाली है तो आपके लिए मुश्किल पैदा हो सकती है। तो आपका जो पासपोर्ट है दोस्तों, खोल लीजिए, दोबारा देखिए प्लीज। इसमें होना चाहिए जो दो खाली स्थान है, यानी कि दो जगह नाम है ना, उपनाम और दिया गया नाम, तो दोनों में फिल रहना चाहिए। अगर कोई भी एक जगह खाली रहा तो ये मुश्किल पैदा हो सकता है। मैं दोबारा बोल रहा हूं, प्लीज आप अपना पासपोर्ट ओपन कीजिए और देखिए, ठीक है। यहां पर स्क्रीन में आप देख सकते हैं, यहां पर है आपका दिया गया नाम और यहां पर है उपनाम। ये आपको मैं बताने के लिए, दिखाने के लिए मैं दिखा रहा हूं। ये ये डमी पासपोर्ट का एक कॉपी है दोस्तों, जहां पर आप देख सकते हैं इसमें क्लियरली मेंशन है दिया गया नाम और उपनाम।
क्या है डिटेल्स, क्यों ऐसा आया है और कौन सा कंट्री आप नहीं जा सकते, ये आप आगे जानिए। तो यहां पर आप देख सकते हैं दोस्तों, indian passport सर्कुलर, संयुक्त अरब अमीरात यूएई की यात्रा करने वाले भारतीयों को खाड़ी देश में प्रवेश की अनुमति देने के लिए अपने पासपोर्ट पर अपने प्राथमिक यानी पहले नाम और द्वितीयक यानी उपनाम दोनों नामों का उपयोग करना आवश्यक है। नए नियमों के अनुसार अगर दोनों ही कॉलम में आपका नाम नहीं है तो आपके लिए मुश्किलें पैदा हो सकती है। 21 नवंबर से प्रभावी हुई यूएई सरकार ने एक नया सर्कुलर के मुताबिक एक नाम वाले यात्रियों को अमीरात में प्रवेश की अनुमति नहीं दी जाएगी, जिनका पासपोर्ट पर सिर्फ नाम का एक शब्द होगा वह मान्य नहीं होगा। अगर आप ट्रेवल एजेंटों को पत्र में जो कहा गया है उसको अगर सुने तो बीते दिनों ट्रेवल एजेंटों को इंडिगो द्वारा भेजे गए एक सर्कुलर में कहा गया है, यूएई अधिकारियों के निर्देशों के अनुसार 21 नवंबर 2022 से प्रभावी पर्यटक यात्रा या किसी अन्य प्रकार के वीजा पर यात्रा करने वाले यात्रियों को पासपोर्ट पर सिर्फ एक ही नाम वाले यात्रियों को यूएई से अनुमति नहीं दी जाएगी। अच्छा, इसमें एक और अच्छी राहत की बात है दोस्तों कि भाई किनको मिली छूट। हालांकि आवासीय या रोजगार वीजा पर यूएई की यात्रा करने वाले यात्रियों को नियम से छूट दी गई है। इंडिगो एयरलाइंस द्वारा बयान में कहा गया है कि पासपोर्ट पर एक ही नाम वाले और निवास परमिट या रोजगार वीजा रखने वाले यात्रियों को यात्रा करने की अनुमति दी जाएगी, बशर्ते कि प्रथम नाम और उपनाम कॉलम में वे अपने एक ही नाम को दोबारा डाल दें, लेकिन दोनों ही जगह भरा होना चाहिए। एयरलाइंस ने लोगों से अधिक जानकारी के लिए अपने खाता प्रबंधक के संपर्क करने या उनकी वेबसाइट goindigo.com पर जाने के लिए भी कहा है। वहीं एयर इंडिया एक्सप्रेस और स्पाइस जेट जैसी अन्य एयरलाइन सेवाओं ने भी संयुक्त अरब अमीरात के यात्रियों को यह सुनिश्चित करने की सलाह दी है कि उनकी पासपोर्ट में उनके दोनों नाम हों। तो दोस्तों, आपने सुना कि कितना जरूरी है आपको अपने पासपोर्ट को, यानी पासपोर्ट में दोनों जो जगह है दोस्तों, उपनाम और दिया गया नाम में होना चाहिए। अगर आप अपना टाइटल नहीं लिखना चाहते हैं, जो उपनाम नहीं लिखना चाहते हैं, तो आप अपना नाम उसमें डाल सकते हैं। अगर ऐसा नहीं है तो शायद आपको बहुत मुश्किल हो सकती है। हालांकि इसमें यह कहा गया है कि अगर आप वहाँ का रेसिडेंट हैं या फिर वहाँ का वर्क परमिट भी आपके पास है तो उनको थोड़ा बहुत सरलता दी जाएगी। फिर भी आप एक बार जरूर बात कर लें इंडिगो एयरलाइन से। ये भी आप देख सकते हैं दोस्तों, जो मेरे पास ईमेल आया हुआ था, important update on travel to UAE, dear trade partner, as per instructions from the UAE authorities, effective 21st November 2022, Passenger with single name on passport travelling on tourist, visit or any other types of visa shall not be allowed to travel to or from UAE। यानी यूएई से जाने के लिए या यूएई जाने के लिए दोनों कंडीशन में आपको अलाउ नहीं किया जाएगा। However, passengers with single name on passport and in positions of residence permit or employment visa shall be allowed to travel provided the same name is updated in first name and the surname column. तो दोस्तों इंडिगो ने क्लियर कर दिया है, अगर आपका सरनेम और जो दिया गया नाम जो है उसमें दोनों में अगर फिलअप है तो आपको अलाउ किया जाएगा। हालांकि इसमें एक और शर्त रखा गया है, अगर आपके पास वर्क परमिट है या रेसिडेंस कार्ड है तो आपको शायद छोड़ा जा सकता है, लेकिन आप जाने से पहले एक बार उनको ईमेल जरूर कर लें और कंफर्म जरूर कर लें दोस्तों, अन्यथा होगा क्या कि आपको एयरपोर्ट से वापस आना पड़ सकता है। आशा करता हूं आज के इस वीडियो के माध्यम से आपको एक जबरदस्त अपडेट मिला होगा और कहीं ना कहीं बहुत लोगों का सपने को भी ये तोड़ने वाला जैसी बात है, लेकिन आपको इसके लिए चिंता नहीं करना चाहिए, आपको ईमेल कर देना चाहिए और अगर कुछ भी चेंजेस हैं तो आपको अपना पासपोर्ट में चेंजेस भी कर लेना चाहिए पासपोर्ट का रूल्स एंड रेगुलेशंस के मुताबिक। दोस्तों इसी तरह का इंफॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए आपको कर लेना चाहिए चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को भी ऑन कर रखना चाहिए, क्योंकि इसी तरह का इंफॉर्मेटिव वीडियो मैं रोज लेके आता हूं आप लोगों के करियर के लिए। So thank you so much for watching. मिलते हैं एक नया वीडियो में नया टॉपिक के साथ, तब तक के लिए आप रखें अपना ख्याल और मुझे दी इजाजत। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।